ThePrint के YouTube channel को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।
पिछले दो दिनों में ममता बनर्जी कमलनाथ से लेकर सोनिया गांधी, अरविंद केजरीवाल, शरद पवार जैसे तमाम नेताओं से मिली है। तो ममता का एजेंडा क्या है? ममता मोदी को हराना चाहती हैं। पश्चिम बंगाल में वो हरा चुकी हैं, लेकिन केंद्रीय स्तर पर, सेंट्रल लेवल पर लोकसभा चुनाव में, यानी कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव है, उसमें ममता बनर्जी की कोशिश है कि अपोजिशन यानी कि विपक्ष का एक फ्रंट बने और मोदी को सीधी टक्कर दी जाए। यह है ममता का प्लान। लेकिन ये प्लान कितना कारगर है, क्या ये प्लान ज़मीन पर अमल में आ पाएगा और इसकी क्या है पेचीदगियाँ? तो PurePolitics में बात ममता के नेशनल एस्पिरेशन की और किस तरह से ममता का प्लान है वो मोदी को क्या टक्कर दे पाएंगी। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि आखिर ममता बनर्जी जो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं, वो उनका प्लान क्या है, वो क्या सपने देख रही हैं और उस प्लान में कितनी पेचीदगियां हैं, कितना झोल है और क्या प्लान प्लान जो है वो कारगर हो पाएगा। ममता का प्लान ये है, जो पिछले दिनों में प्रशांत किशोर लगातार तमाम नेताओं से, शरद पवार से लेकर राहुल गांधी, प्रियंका गांधी से उन्होंने मुलाकात की। उसके बाद ममता बनर्जी पिछले दो दिनों से दिल्ली में हैं और न केवल वो अपने टीएमसी सांसद बल्कि विपक्ष के जो नेता हैं उनसे मुलाकातें कर रही हैं, जिसमें कि सोनिया गांधी कांग्रेस अध्यक्षा, कमलनाथ जो कांग्रेस के एक बड़े स्ट्रैटेजी मेकर माने जाते हैं और जिस तरह से मध्य प्रदेश में उन्होंने सरकार बनाई थी, उनसे उन्होंने मुलाकात की। अरविंद केजरीवाल से उनकी मुलाकात उन्होंने की है, शरद पवार से उनकी मुलाकात हुई है। तो ममता बनर्जी का जो प्लान है, ममता बनर्जी का प्लान ये है कि जो कांग्रेस की, जिन राज्यों में कांग्रेस बीजेपी के साथ डायरेक्ट फाइट में है, यानी कि तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ ऐसी सीटें हैं जहां पर कांग्रेस डायरेक्ट फाइट में है बीजेपी के साथ में, मसलन राजस्थान, मध्य प्रदेश, इन राज्यों में, दिल्ली, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इन राज्यों में कांग्रेस का सीधा मुकाबला बीजेपी से है। वहां पर कांग्रेस को बाकी दल सपोर्ट करें, यानी कि बा, बाकी जो विपक्षी पार्टियां हैं वो अपने कैंडिडेट न खड़ा करें। और जिन 175, 180 सीटें जहां पर कुल मिलाकर जो 375, 380 सीटें हैं जहां पर बीजेपी का वजूद है, जहां पे बीजेपी का वर्चस्व है, तो उन 175 सीटों पर कांग्रेस विपक्षी पार्टियों को सहयोग करें। मसलन कि पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में कांग्रेस लगातार अपना जनाधार खोई है और अगर आप पिछले लोकसभा चुनाव को देखें और विधानसभा चुनाव को देखें तो कांग्रेस एक तरह से वहाँ पे एक तरह से खत्म है। सीपीएम का भी कोई वजूद नहीं, अगर अर्थमेटिक के हिसाब से देखा जाए, वोट परसेंटेज के हिसाब से थोड़ा बहुत वोट शेयर उनके पास अभी भी है।
तो पश्चिम बंगाल जैसे राज्य में कांग्रेस और सीपीएम जो है वो ममता बनर्जी को बैक करें, क्योंकि ममता बनर्जी वहाँ पे सबसे बड़ी पार्टी है बीजेपी को हराने के लिए। पिछले लोकसभा चुनाव में 18 सीटें बीजेपी ने जीती थी और ममता बनर्जी को 18 सीटों का नुकसान उठाना पड़ा था। तो उस जैसे राज्य में कांग्रेस और लेफ्ट फ्रंट ममता बनर्जी को सपोर्ट करें। जिन राज्यों में, जैसे कि कर्नाटक, कर्नाटक जो राज्य है वहाँ पे कांग्रेस और बीजेपी की डायरेक्ट फाइट है, लेकिन वहाँ पे जो तीसरा मोर्चा है यानी कि जेडीएस, देवगौड़ा की पार्टी, तो वहाँ पर जेडीएस और कांग्रेस मिलकर बीजेपी को फाइट करें। तो जिन राज्यों में यूपी, यूपी एक बड़ा एग्जाम्पल है कि यूपी जैसा राज्य जहां पे अगर आप पिछले लोकसभा चुनाव को देखें तो एसपी और बीएसपी ने मिलकर चुनाव लड़ा था, लेकिन कांग्रेस उस अलायंस में नहीं थी। तो यूपी जैसे राज्य में सारी पार्टियां मिलकर बीजेपी का मुकाबला करें, क्योंकि पिछले लोकसभा चुनाव के आंकड़ों को अगर देखें तो एसपी बीएसपी साथ मिलकर लड़ी थी, लेकिन उसका फायदा 2014 के मुकाबले तो हुआ, लेकिन वो फायदा उतना ज़्यादा नहीं हुआ, क्योंकि एसपी की सीटों की संख्या, जो समाजवादी पार्टी की सीटों की संख्या उतनी ही रही। पाँच सीटें अखिलेश ने 2014 में जीती थी, 2019 में भी अखिलेश ने पाँच ही सीटें जीती, लेकिन फ़ायदा जो हुआ बीएसपी को हुआ, क्योंकि वोटों का जो ट्रांसफ़र था, बीएसपी का वोट ट्रांसफ़र समाजवादी पार्टी की तरफ नहीं हुआ, तो बीएसपी 10 सीट जीत गई, लेकिन एसपी 5 सीट जीत गई। लेकिन फिर भी दोनों के लड़ने से बीजेपी को नुकसान हुआ। बीजेपी बासठ सीट पे चौंसठ सीट पे सिमट कर आ गई, जो कि तिहत्तर सीट पे 2014 के चुनाव में बीजेपी ने जीती थी। तो जो ममता का कैलकुलेशन है, ममता का जो फार्मूला है कि 200 ऐसी सीटें जहां पर कांग्रेस का डायरेक्ट फाइट है बीजेपी से, वहां पर बाकी पार्टियां कांग्रेस को सपोर्ट करें। जैसे कि गुजरात, गुजरात का जो विधानसभा चुनाव जो अगले साल होना है, वहाँ पर बीजेपी और कांग्रेस डायरेक्ट फाइट में है, लेकिन एनसीपी भी कई सारी सीटों पर अपने कैंडिडेट खड़ा करती है, तो एनसीपी उन सीटों पर अपने कैंडिडेट ना खड़ा करके बल्कि वो कांग्रेस को सपोर्ट करे। तो इस तरह से Narendra Modi को तकरीबन 375-380 सीटों पर डायरेक्ट फाइट की स्थिति हो और वहाँ पे प्रधानमंत्री Narendra Modi और बीजेपी को टक्कर दिया जा सके। ये ममता का फार्मूला है। अब सवाल है कि ममता के फार्मूले में झोल क्या है, पेचीदगियां क्या है, या उस पर क्वेश्चन मार्क क्या है। जो पहली बात तो कि अपोजिशन की यूनिटी बना बनाना, इससे पहले इतिहास में आपने देखा होगा कि थर्ड फ्रंट, फोर्थ फ्रंट जैसे कई सारे फ्रंट बन चुके और वो सारे फ्रंट कामयाब नहीं हुए। उसकी वजह क्या है कि अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग जो पार्टियां हैं उसकी जो एस्पिरेशन है, जो रीजनल एस्पिरेशन है वो अलग है और वो अपने सीटों को क्या कॉम्प्रोमाइज़ करने की स्थिति में होंगी। पहला सवाल तो यह है कि क्या उनका जो स्टेक है वो अपने स्टेक को कम करने की स्थिति में होंगी। जैसे मसलन एग्जाम्पल के तौर पर दिल्ली का लेते हैं, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार है, तो क्या अरविंद केजरीवाल इस बात के लिए तैयार होंगे कि वो कांग्रेस के साथ मिलकर बीजेपी को फाइट कर, करें और बीजेपी का मुकाबला करें? या फिर पंजाब, जहां पे अरविंद केजरीवाल और कांग्रेस मिलकर और साथ में वहाँ पे जो फच्चर है कि अकाली दल अकाली दल चूँकि इससे पहले सरकार में रही है और अकाली दल का वहाँ पे वर्चस्व रहा है, तो क्या अकाली दल इस बात के लिए तैयार होगा कि वो कांग्रेस आपके साथ मिलकर बीजेपी को काउंटर करे, या फिर अगर वहाँ पे अकाली दल अलग चुनाव लड़ेगा, आप अगर अलग से चुनाव लड़ेगी, कांग्रेस अलग से चुनाव लड़ेगी, तो वहाँ पे कोई कहानी बनेगी नहीं। हालांकि वहाँ पे बीजेपी का कोई खास वजूद नहीं है, लेकिन उसके बाद भी लोकसभा के चुनाव में बीजे एक तरह से अगर आपको सीटें निकालनी है तो सबको यूनाइट होकर लड़ना पड़ेगा। वैसे ही उदाहरण कर्नाटक और अलग-अलग राज्यों में है। ये एक्सपेरिमेंट महाराष्ट्र या कुछ राज्यों में सफल हो सकता है। तो पहला जो सबसे बड़ा सवाल है कि क्या रीजनल छात्र जो हैं वो अलग-अलग दलों के जो मठाधीश हैं वो क्या एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हो पाएंगे अपनी रीजनल एस्पिरेशन को त्याग करके एक कॉमन एजेंडे पर। दूसरा जो फच्चर इस ममता के फार्मूले में है कि अगर वो सारे दल इकट्ठे भी हो गए, उन्होंने अलग-अलग राज्यों में एक अलायंस भी कर लिया, तो दूसरा जो सबसे बड़ा सवाल है कि क्रेडिबिलिटी का, क्योंकि Narendra Modi की जो सबसे बड़ी यूएसपी है वो उनकी क्रेडिबिलिटी है और जो उन्होंने आ, अपनी पीपल्स ओरिएंटेड पॉलिसी से बनाई है, सरकारी योजनाओं से बनाई है, डिलीवरी देकर, चाहे वो जनधन योजना से लेकर तमाम जो स्कीम्स हैं जिसके जरिए वो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र करते हैं लोगों के अकाउंट में पैसे, तो वो जो उनकी क्रेडिबिलिटी है आ, उस क्रेडिबिलिटी को चुनौती कौन देगा? क्या राहुल गांधी Narendra Modi के सामने खड़े होंगे? क्योंकि Narendra Modi के सामने जैसे ही राहुल गांधी खड़े होंगे वैसे ही बीजेपी उसका फायदा उठाएगी और बीजेपी कहीं ना कहीं एक अपर पोजीशन में हो जाएगी। तो दूसरा सवाल है नेतृत्व का, लीडरशिप का, जो लीडरशिप क्रेडिबल हो और जो लीडरशिप Narendra Modi को गवर्नेंस के प्लान पे काउंटर कर सके। तीसरा जो बड़ा सवाल है इस पूरे प्रोग्राम में या Narendra Modi को हराने का जो मास्टर प्लान है, उसमें जो तीसरा बड़ा फच्चर है कि अगर आप 2014 के लोकसभा चुनाव को देखें, 2014 का जो लोकसभा चुनाव था, प्रधानमंत्री Narendra Modi जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे और जो उस कैंपेन को लीड कर रहे थे, तो वो जो लोकसभा चुनाव था वो एस्पिरेशन का चुनाव था, आकांक्षाओं का चुनाव था और उसमें Narendra Modi ने लोगों की आकांक्षाओं को जगाने का काम किया था। उन्होंने कई सारे ऐसे वादे किए थे कि 15 लाख आएंगे लोगों के अकाउंट में, जो 2 करोड़ रोजगार क्रिएट होंगे, इकॉनमी जो होगी वो इस लायक हो जाएगी कि लोगों को रोजगार मिलेगा। तो अक्रॉस सेक्शन, मिडिल क्लास हो, लोअर मिडिल क्लास हो, अपर मिडिल क्लास हो, सबने मिलकर बीजेपी को वोट किया था। इस समय जो कांग्रेस या दूसरी रीजनल पार्टियां हैं उनके पास ऐसी कोई एस्पिरेशनल पॉलिटिक्स की का ब्लूप्रिंट नहीं है। तो ब्लूप्रिंट तैयार करना होगा और उस ब्लूप्रिंट में इन पार्टियों को कुछ वैसे जो प्रोफेशनल हैं, जो सीजन लोग हैं, जैसे कि अगर कांग्रेस और ये ममता का जो फ्रंट है वो अगर रघुराम राजन को लाए कि वो इकोनॉमिक पॉलिसी बनाए, हेल्थ के लिए वो किसी सीजन जो हेल्थ का बड़ा एक्सपर्ट है जैसे कि अपोलो हॉस्पिटल की रेड्डी या फिर किसी ऐसे आ, जो एंटरप्रेन्योर हैं उनको हेल्थ का विज़न तैयार करने के लिए, और तमाम ऐसे जो इस समय इकोनॉमी से जुड़े हुए, कोविड से जुड़े हुए और तमाम जिन समस्याओं से देश जूझ रहा है उनके एक्सपर्ट को लाकर एक ब्लूप्रिंट तैयार करके वो एक एस्पिरेशनल पॉलिटिक्स का ड्रीम ब्लूप्रिंट जनता के सामने रखें, तो जनता हो सकता है कि वो Narendra Modi से विश्वास थोड़ा सा हटा करके कि जो जिस तरह से कोविड के चैलेंज हुए हैं, जिस तरह से इकोनॉमी का चैलेंज हुआ है, तो उससे कोई एक ऑल्टरनेटिव फ्रंट की तरफ झुके, क्योंकि बिना एक ब्लूप्रिंट के वो एक जो जिसको कहते हैं क्रेडिबल लीडरशिप, उसके सामने विकल्प है क्रेडिबल लीडरशिप का, और दूसरा विकल्प जिसमें कि कोई क्रेडिबल ऑल्टरनेटिव कोई दूसरा नेता है ही नहीं। तो इसलिए सबसे पहले ममता के फ्रंट या कांग्रेस के फ्रंट को एक क्रेडिबल लीडरशिप देना होगा, तभी जनता के पास एक ऑल्टरनेटिव होगा और जनता सोचेगी कि उसके पास एक विकल्प है जिस विकल्प पे वो अपना अपना बटन जो है ईवीएम का बटन वो दबा सकती है। तो ये सारे जो चैलेंजेज हैं वो ममता का जो 2024 का प्रोजेक्ट है और उसकी शुरुआत अगर वो 2022 से करना चाहती हैं तो 2022 में उनके सामने जो चैलेंज है, सबसे पहले यूपी का चुनाव है। यूपी का चुनाव में क्या बीएसपी, एसपी और कांग्रेस इकट्ठा मिलकर लड़ सकती हैं? गुजरात का चुनाव जहां पे क्या एनसीपी कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़ सकती हैं, और इसके अलावा मणिपुर से लेकर तमाम ऐसे राज्य हैं जहां पर कांग्रेस और बीजेपी की डायरेक्ट फाइट है, लेकिन जहां पर जिन राज्यों में डायरेक्ट फाइट नहीं है वहां पर क्या अपोजिशन की पार्टियां इकट्ठी हो सकती हैं? ये सारे सवाल ममता के का जो ग्रैंड प्लान है उनके सामने है। इन सवालों का जवाब वो ढूंढेंगी तभी शायद वो Narendra Modi को काउंटर कर सकेंगी, उनका मुकाबला कर सकेंगी। अदरवाइज Narendra Modi के लिए 2024 भी एक आसान केक वॉक हो सकता है। शंकर अनिमेश, ThePrint. लेकिन आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन लगातार भेजते रहें और हमारे आ, हमारा जो सब्सक्रिप्शन है उसको भी लेना ना भूलें।